हेलो फ्रेंड्स, आज का ये वीडियो केंद्रीय विद्यालय संगठन में Class 1 में admission के लिए है। जैसा कि आप सब जानते हैं कि Class 1 में सेशन 2022-23 में admission की प्रोसेस स्टार्ट होने वाली है। जनरली केंद्रीय विद्यालय संगठन इस admission की प्रोसेस को मार्च के मंथ में स्टार्ट करते हैं और जिसके लिए एक ड्यू टाइम में एक अकेडमिक कैलेंडर और एक शेड्यूल आ जाता है। हालाँकि KVS ने अपनी तरफ से अभी तक कोई भी ऑथेंटिक कैलेंडर जारी नहीं किया है, लेकिन इस प्रोसेस को स्टार्ट कर दिया गया है। केंद्रीय विद्यालय संगठन ने अपने अंडर आने वाले सभी KVS से अपने अपने पोर्टल को अपडेट करने के लिए, अपनी वैकेंसी पोजीशन को डालने के लिए कहा है और इसे क्लियर है कि बहुत ही जल्द KVS में admission स्टार्ट हो जाएगा। और मैं आपको बता दूं कि इस admission के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म भरे जाते हैं, जिनका विंडो पीरियड बहुत ही कम होता है, अप्रोक्स 15 टू 20 डेज़ का। सो ये पीरियड इतना है जिसमें आप किसी तरह के नए डॉक्यूमेंट्स को तैयार कर, नहीं कर पाएंगे। कोविड के टाइम में वैसे भी हर ऑफिस में, हर डिपार्टमेंट में काम बहुत स्लो चल रहा है, तो ऐसे में अगर आप किसी डिपार्टमेंट से किसी भी तरह का कोई सर्टिफिकेट लेना चाहेंगे तो आपको इतने टाइम में मिलना बहुत मुश्किल होगा। इसलिए हर वो पेरेंट जो अपने बच्चे के admission के लिए अप्लाई करना चाहते हैं वो अभी से इन डॉक्यूमेंट्स को तैयार करके रखें। इस वीडियो के थ्रू हम जानेंगे वो बेसिक डॉक्यूमेंट्स जो आपको Class 1 के admission के लिए ज़रूरी होंगे। तो सबसे पहले आपको चाहिए इस admission के लिए रजिस्ट्रेशन करते टाइम एक वैलिड मोबाइल नंबर और एक फंक्शनिंग ईमेल आईडी। ये वो मोबाइल नंबर और वो ईमेल आईडी है जो throughout the admission process आपको काम आएगी, इसलिए इनका फंक्शनिंग होना बहुत ज़रूरी है, चाहे वो आपका ओटीपी हो, चाहे फॉर्म का कंफर्मेशन हो, चाहे आप admission के लिए सेलेक्ट हुए हैं नहीं उसके बारे में बताना हो, या ज़रूरत के टाइम में स्कूल आपको कांटेक्ट करे, वो सिर्फ इन्हीं नंबर्स और इन्हीं ईमेल आईडीज़ पे ही कर पाएगा। इसलिए आप अपना एक वैलिड ईमेल और एक वैलिड मोबाइल नंबर ज़रूर तैयार रखें। सेकंड है जो मोस्ट क्रूशियल है, that is date of birth. Kendriya Vidyalaya Sangathan में जो admission होते हैं वो डेट ऑफ बर्थ के अकॉर्डिंग ही होते हैं। Class 1 में admission के लिए मिनिमम एज 5 इयर्स और मैक्सिमम 7 चाहिए। इनसे बड़ा या इनसे छोटा बच्चा admission के लिए एलिजिबल नहीं होता। तो इस साल जो Class 1 के admission के लिए जो क्राइटेरिया है डेट का, वो है फर्स्ट ऑफ अप्रैल 2015 से लेके थर्टी फर्स्ट मार्च 2017 तक। तो अगर आपके बच्चे का जन्म इन दो डेट्स के बीच में कभी हुआ है, इवन इन डेट्स को भी हुआ है, तो वो Class 1 में admission के लिए एलिजिबल हैं। और ऐसे में आपको उसका बर्थ सर्टिफिकेट तैयार रखना होगा। आजकल मोस्टली सभी बच्चों का बर्थ सर्टिफिकेट बना होता है, इनकेस नहीं बना तो आप उसे कॉम्पिटेंट अथॉरिटी से बनवा लीजिए। ये बर्थ सर्टिफिकेट आपको स्कूल में मांगा जाएगा ओरिजिनल फॉर्म में, लेकिन जब आप अप्लाई कर रहे होंगे ऑनलाइन तो वहाँ आपको इसे पीडीएफ या जेपीजी स्कैन में अपलोड करना ज़रूरी है।
थर्ड है कास्ट सर्टिफिकेट। कास्ट सर्टिफिकेट आपको काम आएगा अगर आप आरटीई के लिए अप्लाई करते हैं, राइट टू एजुकेशन के अंडर जो है ट्वेंटी फाइव परसेंट सीट्स अलोकेटेड होती है, इन बच्चों की कोई फ़ीस नहीं लगती है स्कूल में और साथ ही साथ बुक्स वगैरह सब स्कूल से दी जाती है। तो कास्ट सर्टिफिकेट अगर आप कास्ट कैटेगरी का बेनिफिट लेना चाहते हैं तो कास्ट सर्टिफिकेट आपके लिए बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा भी क्लास में जो कोटा होता है वो कास्ट वाइज रिजर्व होता है और उस रिजर्वेशन के लिए अगर आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट है तो आप उसे तैयार ज़रूर रखें। कास्ट सर्टिफिकेट के लिए अक्सर क्वेरीज आती है, तो ऐसे में पेरेंट्स का कास्ट सर्टिफिकेट भी वैलिड होता है, बट वो थ्री मंथ्स तक, और उन थ्री मंथ्स के बाद जो है वो बच्चे के नेम से कास्ट सर्टिफिकेट देना होता है। ओबीसी का लेटेस्ट चाहिए होता है क्योंकि ओबीसी हर सिक्स मंथ्स में रिन्यू होता है, तो लेटेस्ट सर्टिफिकेट आप बनवा लें जिन लोगों का नहीं बना हुआ है। नेक्स्ट ईडब्ल्यूएस या बीपीएल कैटेगरी, ये भी आरटीई के अंडर आ सकते हैं। अगर आप इस किसी भी कैटेगरी में आते हैं तो उसका सर्टिफिकेट ज़रूर बनाएँ। अक्सर लोग कहते हैं कि हमारी इनकम इतने से कम है बट हमारे पास सर्टिफिकेट नहीं है। तो आप देखिए कि गवर्नमेंट इंस्टीट्यूट पेपर को ही जो है वो प्रेफर करेगा, बिना पेपर के आपके पास कोई भी तरह का प्रूफ नहीं होता कि आप ईडब्ल्यूएस या बीपीएल कैटेगरी में आते हैं। तो अगर ऐसा है तो बीपीएल कार्ड या फिर ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट आप बनवाएँ और अगर आप बनवाते हैं तभी आपको बेनिफिट मिलेगा। और ये भी ऑनलाइन एडमिशन के टाइम में इनके नंबर्स अपलोड होते हैं। Then अगर आपका चाइल्ड किसी भी तरह से फिजिकली हैंडीकैप्ड है, फिजिकली डिसेबल्ड है, फिजिकली हैंडीकैप्ड है, तो उसका सर्टिफिकेट भी आप तैयार रखिए। इन सब बच्चों का एक स्पेशल कोटा होता है एडमिशन में, तो कहीं ना कहीं कास्ट सर्टिफिकेट या फिर ईडब्ल्यूएस या बीपीएल या पीएच कैटेगरी का सर्टिफिकेट आपको बेनिफिट दे सकता है उन पेरेंट्स को स्पेशली जो प्राइवेट जॉब्स में होते हैं, जिनका एडमिशन ईजिली नहीं होता है KVS में। वहाँ अगर आपके पास इनमें से कोई भी कैटेगरी अप्लाई होती है तो आप उसका सर्टिफिकेट ज़रूर तैयार रखिए। और अगर आप सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट के एम्प्लॉई हैं तो एक एडमिशन पोर्टल पर आपको सर्विस सर्टिफिकेट मिलेगा, स्टेट के लिए अलग और सेंटर के लिए अलग। उस सर्विस सर्टिफिकेट के फॉर्मेट को ड्यूली फिल करके अपने ऑफिस से काउंटर साइन करवा के रखिए ताकि आप एडमिशन के टाइम में अप्लाई कर सकें और उसको अपलोड कर सकें। एक पूछा जाता है service details of last seven years, क्योंकि अक्सर कुछ जगह इतनी मारामारी होती है कि फर्स्ट कैटेगरी यानी सेंट्रल गवर्नमेंट एम्प्लॉयज़ के बच्चों को भी एडमिशन नहीं मिल पाता।
इतने सारे लोग admission के लिए होते हैं जबकि सीट्स क्लास में फोर्टी ही होती है। तो यहाँ जो है अगर किसी रीजन से एक ही कैटेगरी के पेरेंट्स जो हैं, कैटेगरी जॉब के अकॉर्डिंग काउंट होती है, तो अगर उन दो पेरेंट्स में टाई करना है तो उन्हीं पेरेंट को प्रेफर किया जाएगा जिनके जो है लास्ट सेवन इयर्स के ट्रांसफ़र्स ज़्यादा होंगे। तो आप इसे भी लाइटली ना लें, वो स्पेशली जो जॉब वाले पेरेंट्स हैं वो अपने लास्ट सेवन इयर्स की डिटेल्स को बहुत ही केयरफुली फिल करें और अपने ऑफिस से इसे काउंटर साइन करवा लें। एक चाहिए होती है बच्चे की फ़ोटो जेपीजी या जेपीईजी फॉर्मेट में पासपोर्ट साइज उसकी फ़ोटो आपको अपलोड करनी होती है इस फॉर्म में, जिसे आप रेडी रखें। आज के टाइम में बहुत हार्ड एंड फास्ट आपको जो है वो स्टूडियो से ही नहीं क्लिक करवानी होती, आप अपने खुद के मोबाइल से एक फ़ोटो क्लिक करके तैयार रख सकते हैं। अगर आप यूनिफॉर्म डिफेंस एम्प्लॉयज़ हैं जो अपनी सर्विस से रिटायरमेंट ले चुके हैं, उन लोगों के लिए भी एक फिक्स्ड कोटा होता है अपनी कैटेगरी से एक कैटेगरी लोअर में, तो वो जो है अपना सर्टिफिकेट ऑफ रिटायरमेंट तैयार रखें, आपको admission के टाइम में इसकी ज़रूरत पड़ेगी। But and last but not least, किसी भी तरह की रिजर्वेशन के लिए आपको एक जो है उस पर्टिकुलर स्कूल के अगर वो अर्बन एरियाज़ में है तो फाइव किलोमीटर और अगर वो रूरल एरियाज़ में है तो एट किलोमीटर में होना ज़रूरी है। और चाहे आप रिजर्वेशन का बेनिफिट ले रहे हैं या नहीं ले रहे हैं, अगर आप फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं तो भी आपको प्रूफ ऑफ रेसिडेंस कि आप उस पर्टिकुलर सिटी के रहने वाले हैं, उसके लिए वहाँ का कोई भी रेसिडेंस प्रूफ आपके पास होना ज़रूरी है। कुछ लोग अक्सर रेंट पर रहते हैं और ये कहते हैं कि हमारे पास नहीं है, तो आप रेंट एग्रीमेंट बनवा लीजिए, वो भी प्रूफ ऑफ रेसिडेंस के तौर पर काम करेगा। तो ये वो बेसिक डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपको हर हाल में चाहिएंगे ही चाहिएंगे, इनके बिना आप अपने फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते, आपके फॉर्म को कंसिडर नहीं किया जाएगा। So I request all of you, those who desire for their child's admission in KVS, कि आप इन डॉक्यूमेंट्स को हर हाल में इमीडिएटली तैयार करवा लें। Thank you friends.